अससलाम अलैकूम कैसे हैं आपका बात शमय्याब के लिए बहुत श जल्दी बन जाती हैं wire बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत कम समान में बन जाती है चलिए फटफट से हम अपनी सिमेगे बना लेते हैं सबसे पहले एक पतेली में मैंने दो चम्मे देसी घी डाल लिया है देखे घी को खुड़ा सा गरम कर लिया अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप डाल लागी भी उसकर सकती है गिदे के घी हमारा अच्छे से गरम हो चुका है अब हम इसमेंगे डाल कर इंको भूल लेंगे दो मिनिट के लिए आप सिमेंगे भूल लेंगे कि देखे सिमेंगे हमारी अच्छे से भून चुकी है मैंने सो ग्राम सिमेंगे लेती है अब इसमा मैं अधा लेटर दूड डाल दूड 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 आप फुल क्रेम यूज करें जब है इसका दूड होता है वो ले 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 उससे आपकी सिमेंगे बहुत ही अच्छी बनेंगे आप दूड को एक बॉय्ल आने तक पका लें यह देखिए दूद में जब तक बॉइल नहीं आ जाता अच्छे से तो सिमयों को जब तक पका लें यह देखिए दूद में हमारे उपाल आ शुका है अब हम इतने चीनी डालेंगे यह में दो चम्मत चीनी लिए इसमें डाल दूँए चीनी डालकर इसको हम दो मिनट के लिए पका लेंगे और यह देखिए थोड़ा सा मैंने ड्राइफ्रूट लिया है तो काजू बदाम है इन दोनों को मैंने कूट लिया है अब सिमाइओ का हम बस दो मिनट के लिए और पका लेंगे जट पट से हमारी सिमाइए बनकर तयार है जब भी आपक मीठा खाने का मन करें तो आप फटाफट से यह सिमाइए बना लें यह बहुती कम चीदों में बहुत जल्दी बनकर तयार हो जाती है ना है इसमें खोया डलता, ना है इसमें मिल्क नॉडर डलता बस दूद और सिमये और चीनी और थोड़ा सा ड्राइफूट डाल कर जटपट से सिमये बनकर तया हो जाती है ये देखें माशालों से बहुती मदेदार की हमारी सिमये बनकर तयार है चलिए इसको सर्व कर लेते हैं एक बार आप मेरे तरही के सिमये जरूर बना कर देखें इंशालला बहुत ही मदेदार बनेंगी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कर दे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर यह देखें सो मेन अनार के दानों से थुड़ा सा डेकुरेट कर दिया है आप इसको कोई भी फ्रोट टार कर इसको फ्रोट से इस टौबेरी से अनार से अंगूर से किसी से भी डेकुरेट इखते है चलिए मिलती हैं अब मैं अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफेश